नमस्कार दोस्तों, बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। जैसा कि पिछले वीडियो के माध्यम से मैंने आपको अवगत करा था कि आज फ्राइडे को ऑर्डर आने की पूर्ण संभावना है और ऐसी स्थिति में ऑर्डर आना भी चाहिए। तो दोस्तों ऑर्डर आ चुका है, इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप जान पाएंगे कि आपका विद्यालय आवंटन कब तक हो जाएगा। तो पहले देखते हैं ऑर्डर में क्या है। तो दोस्तों इस ऑर्डर को आप ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर चेक कर सकते हैं, अभी से अपलोड हो चुका है। और ये जो ऑर्डर है ये 15 मई को जो सुनवाई हुई थी माननीय सुप्रीम कोर्ट में, उससे संबंधित ये ऑर्डर यहाँ पर जारी हुआ है। पूरा ऑर्डर यहाँ पर आप देख सकते हैं, पूरा ऑर्डर यहाँ पर दिया हुआ है सब कुछ यहाँ पर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसकी अंत अगली सुनवाई है यानी कि रीलिस्ट जो मैटर है वो 28 आठ 2024 को किया गया, यानी 28 अगस्त 2024 को अब ये मामला दोस्तों जो है वो सुना जाएगा। देखिए इसे हिंदी में समझेंगे तो बहुत आसानी से आप इस चीज़ को समझ पाएंगे, इसलिए यहाँ पर हिंदी रूपांतरण इसका आप देख लीजिए, जहाँ पर साफ स्पष्ट शब्दों में बताया गया है कि पक्षों के विद्वान जो विद्वान वकील हैं उनको सुनने के बाद और हमारे समक्ष जो भी प्रस्तुत आंकड़े हैं उनका अवलोकन करने के बाद ये पता चला है कि सत्रह सौ छियानवे जिनको 30 दिसंबर 2023 को और 4060 व्यक्ति जिनको 7 जनवरी 2024 को, ये सभी योग्यता रखते हैं, इनको नियुक्ति दी गई है 30/12/2023 को और 7/1/2024 को। ठीक है, इनको नियुक्ति पत्र दे दिया गया था और पूरी योग्यता रखते थे और हाई मेरिट लिस्ट में आते थे। तो ऐसे में यहाँ पर यह कहा गया है कि 15 जून 2024 से शुरू होने वाले अवकाश के बाद के शैक्षणिक सत्र को ध्यान में रखते हुए हम इन 5856 व्यक्तियों को इन अपीलों के अंतिम परिणाम के अधीन शामिल होने की अनुमति देते हैं, यानी कि विद्यालय आवंटन करवाने की अनुमति देते हैं, विद्यालय में पढ़ाने की अनुमति देते हैं। शामिल होने की अनुमति सार्वजनिक हित को देखते हुए दी गई है, यानी कि जो बच्चे हैं जो वहाँ पर जिनको आपको पढ़ाना है उनके हित को देखते हुए ये मंजूरी जो है दोस्तों वो दी गई है। ठीक है, और इनकी जो नियुक्ति है और जो शामिल होना है वो अपील के अंतिम परिणाम के अधीन होगी। और यहाँ पर बता दिया गया है कि जो 8 जनवरी 2024 को आदेश दिया गया था उसे संशोधित अब कर दिया गया है, यानी कि स्टेटस को जो 8 जनवरी 2024 को लगा था उसे हटा दिया गया है और समस्त जो 5856 लोगों को नियुक्ति पत्र मिला है इनको विद्यालय में पढ़ाने की अनुमति दे दी गई है और वेतन वगैरह भी सब कुछ मिलेगा। लेकिन ये जो याचिका है उमेश चंद्र वाली, अर्चना राय वाली, रवि कुमार वाली, इस याचिका का जो अंतिम परिणाम आएगा, सुनवाई के बाद जो फाइनल ऑर्डर आएगा, वो ऑर्डर के अधीन ही इन छप्पन लोगों की नियुक्ति रहेगी। अगर ऑर्डर इनके पक्ष में ही रहेगा तो ये आगे नियुक्ति में बरकरार रहेंगे, अगर कुछ उल्टा पुल्टा होगा तो वो उसका भी असर यहाँ पर पड़ेगा। इस चीज़ को साफ तौर पर यहाँ पर मेंशन किया गया। लेकिन 99% चांस यही होता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अगर किसी प्रकार की इस तरह से राहत दी जाती है तो वो राहत बरकरार रहती है, उसमें बदलाव नहीं देखने को मिलता है। ज़्यादातर ये चांसेस होते हैं और इसलिए यहाँ पर चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि हर तरह की योग्यता जो मांगी गई है विज्ञापन के अनुसार वो सभी लोग रखते हैं, सही तरीके से सिलेक्शन हुआ है, जो नियम है उस नियम के आधार पर हुआ है और जो रूल था रूल को जज साहब ने सुनने से ही इनकार कर दिया है। उन्होंने बस मामले को, अ, निपटा कर सभी को सही तरीके से नियुक्ति बस मिली हो इस पर डिपेंड कर दिया। अब जो सुनवाई होनी भी है वो केवल होनी है जो छह सौ छप्पन पद रिक्त हैं उस पर उन रिक्त सीटों को कैसे भरा जाएगा, उनमें याची बने लोगों को कैसे नियुक्ति जाए, नियुक्ति दी जाएगी, ये सभी चीज़ अब डिसाइड होनी है। तो अब यहाँ पर डरने जैसी कोई बात नहीं है और अब सभी लोग अपनी नियुक्ति में बने रहेंगे। तो फाइनली ऑर्डर आ चुका है। अब बात करते हैं कि सचिव सर को और अन्य अधिकारियों को इस ऑर्डर का इंतज़ार था, तो ऑर्डर ऑफिशियल वेबसाइट पर तो अपलोड हो ही चुका है। तो इस ऑर्डर की जो कॉपी है वो आज ही, क्योंकि आज सभी जो ऑफिस हैं, कार्यालय हैं वो खुले हैं, आज ही समस्त जो भी चयनित शिक्षक हैं, जो लोग आ, देख रहे हैं इस मामले को, वो आ, सचिव सर को और बघेल सर को इस ऑर्डर को उपलब्ध करा देंगे, क्योंकि उन्होंने पिछली कई पोस्ट के माध्यम से जानकारी दी कि जैसे ही ऑर्डर आएगा सर को उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो ये ऑर्डर आज ही उनको उपलब्ध हो जाएगा और उन तक ये जानकारी ऑर्डर के तौर पर, लिखित तौर पर पहुँच जाएगी कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने समस्त पाँच हज़ार प्लस जो लोग थे जिनको सरकार ने नियुक्ति पत्र दिया था तीस बारह को और सात एक को, उन सभी को विद्यालय आवंटन करने का जो आदेश है वो दे दिया है। ठीक है, लेकिन दोस्तों एक जानकारी मिली है, कुछ छात्र जो है अमेठी के बीएसए सर से मिले होंगे और उनसे वार्ता किए हैं, तो उनका ये कहना है कि विद्यालय आवंटन जो है वो आपका अब छुट्टियों के बाद ही संभवतः हो पाएगा। ठीक है, एक बीएसए सर के माध्यम से ये अपडेट देखने को मिली है जो कि हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो इसलिए वो कह रहे हैं, कहीं ना कहीं उनकी बात सत्य भी हो सकती है कि उनका कहना यह है कि भाई अठारह तारीख से जो विद्यालय हैं अपनी आज विद्यालय खुले ही हैं, अभी आज तो ऑर्डर आया, कल भर विद्यालय और खुलने, तो उनका ये कहना है कि विद्यालय कल के बाद बंद होने जा रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में विद्यालय आवंटन हो पाना अभी जो है असंभव है, क्योंकि जब विद्यालय खुले ही नहीं रहेंगे तो आवंटन होगा ही कैसे। ठीक है, ठीक, ये समस्या यहाँ पर फंसेगी, क्योंकि विद्यालय में आपको ज्वाइन करना है तो विद्यालय खुला होना भी ज़रूरी है। तो विद्यालय इस दौरान बंद है, लगभग पच्चीस दिन के आसपास विद्यालय बंद है। तो विद्यालय खुलने के बाद ऐसे उन्होंने बताया है कि जो 18 जून है उसके आसपास आप सभी को विद्यालय आवंटन कर दिया जाएगा, क्योंकि उसी के आसपास जो 18 जून के आसपास ही विद्यालय खुल रहा है और विद्यालय खुलते ही आपको आवंटन कर दिया जाएगा, क्योंकि उससे पहले का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लिया जाएगा एक दिन पहले, 15 जून को या 16 जून को या 17 जून को, ठीक है, 14 जून को, जब भी होगा वो अधिकारी आदेश आएगा तो मैं आपको अवगत कराऊंगा। तो वो कंप्लीट कर लेंगे सारा प्रोसेस वगैरह, जैसे कि आ, उनका आदेश आना और आदेश के बाद आपका ऑनलाइन आवंटन होना, ठीक है, आपका ऑनलाइन बीएसए ऑफिस में आवंटन होना, ये सभी प्रक्रिया हो जाएगी। आपको बीएसए ऑफिस से विद्यालय मिल जाएगा और उसके अगले दिन या एक दिन बाद जो है विद्यालय खुल जाएंगे और तुरंत आप अपने बीआरसी के थ्रू जाते हुए अपने विद्यालय में ज्वाइन कर पाएंगे। तो कुल मिलाकर जैसे आपने इतने साल इंतज़ार किया, सात साल इंतज़ार किया, सात साल के बाद आपको नियुक्ति पत्र मिला, फिर आपने फिर चार पाँच महीने इंतज़ार किया क्योंकि आपका विद्यालय आवंटन रुक गया था, तो अब विद्यालय आवंटन का भी आदेश आ चुका है। तो अब लगभग 25 दिन के आसपास आपको और इंतज़ार करना पड़ सकता है, ऐसी संभावना है। बाकी अच्छी बात है कि किसी तरह से विभाग कोई नए तरीके से जो है विद्यालय आवंटन इसी छुट्टियों में कर दे, तो इससे अच्छी कोई बात तो हो ही नहीं सकती है। बाकी जो भी रिपोर्ट होगी, अभी कुछ लोग आज मिलेंगे फिर से, मिलने के बाद अगर जो भी सूचना निकल कर आएगी वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। फिलहाल एक आपका इंतज़ार ये खत्म हो चुका है कि ऑर्डर फाइनली आ चुका है और ऑर्डर में स्पष्ट हो चुका है कि समस्त पाँच हज़ार आठ सौ छप्पन लोगों को जो नियुक्ति पत्र मिला है उनको विद्यालय आवंटन का आदेश माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया है। और ये सभी का जो पूरा आप धन्यवाद कर सकते हैं वो एएसजी मैम का कर सकते हैं, क्योंकि उन्हीं की देन है कि आज विद्यालय में आप जाने के लिए आपको माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आदेशित किया है, उनके अथक प्रयास से आपको विद्यालय आवंटन मिला है। तो ये अभी तक की अपडेट थी। इंतज़ार करते हैं देर शाम तक और कुछ अन्य अपडेट आती है तो हम आप तक शेयर करेंगे। अब इंतज़ार है बेसिक शिक्षा विभाग के आदेश का। आदेश आते ही हम आपको सूचित करेंगे, आदेश की जानकारी मिलते ही हम आपको सूचित करेंगे। उसके लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।